Welcome back to my YouTube channel Gyan tech series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप SBI का yono lite application use कर रहे हैं और आप कुछ टाइम से अपने अकाउंट को जब भी लॉगिन करते हैं तो लॉगिन करते टाइम आपके फ़ोन पर OTP नहीं आ रहा है, तो उस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है कि आपके मोबाइल पर जो वन टाइम पासवर्ड आता है YONO SBI lite application login करते टाइम उसको कैसे फिक्स करना है, आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ। मैं आपको दो तीन ट्रिक बताऊंगा जिससे आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। यही आप लोग प्रॉब्लम में क्रिएट करते हैं जिस वजह से आपकी OTP नहीं आ पाती है। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, अभी तक आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। yono SBI lite application की OTP problem को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना है। ऊपर आपको सर्च बार में सर्च करना है SBI yono lite। अगर आपका SBI का लाइट एप्लीकेशन अपडेट मांग रहा है तो सबसे पहले आपको अपने yono lite SBI application को अपडेट करना है। इसके बाद आपको करना क्या है, जाना है मोबाइल की सेटिंग पर। ये जो आपकी मैं नेक्स्ट ट्रिक बता रहा हूँ ट्रिक, इस ट्रिक को आपको ध्यान देना है। आपको जाना है सबसे पहले ऐप्स में। ऐप्स में क्लिक करेंगे। ऐप्स में क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन इंस्टॉल होंगे सारे एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन होके आ जाएंगे। आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि आपको अपने yono lite SBI application को क्लिक करके ओपन करना है। जो यहाँ पर आप प्रॉब्लम हो रही है वो आपको हो रही है परमिशन में। परमिशन में क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप बहुत सारे थोड़ा सा बारीकी से ध्यान देना है, बहुत सारे लोग उसको मिस कर देते हैं। आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको सबसे पहले SMS में क्लिक करना है और आपको इसको यहाँ से अलाउ कर देना है। इसके बाद आपको अपने फ़ोन में क्लिक करना है और फ़ोन को भी अलाउ कर देना है। इतना करने के बाद आपको अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करना है। रिस्टार्ट करने के बाद आपको ओपन करना है अपने लाइट एप्लीकेशन को। जैसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। इसके बाद जब वेरीफाइड करेंगे तो आपके OTP आपके फ़ोन में आ जाएगा। जो इस समय ये प्रॉब्लम आ रही है वी आर टेक्निकल की, इसका मैंने वीडियो बना दिया, वो भी जाके आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर। ऐसे ही आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, take care.